आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसी आदतों के बारे में जो हम सालों से हेल्दी या आयुर्वेदिक समझ के करते आ रहे हैं। साथ में हम ये भी जानेंगे कि इन चीज़ों को करने का सही तरीका क्या है और इसे कब, कैसे और किसे करना चाहिए। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो एक गलती जो हम सालों से आयुर्वेदिक समझ के करते आ रहे हैं वो है सुबह उठकर तांबे के जग में रखा हुआ पानी पीना। देखिए, मैं ये नहीं कहती कि तांबे के कोई औषधीय गुण नहीं हैं, आयुर्वेद ने भी तांबे के बहुत से गुण बताए हैं, लेकिन इस तरीके से पानी पीने का उल्लेख किसी भी आयुर्वेदिक संहिता मतलब चरक, सुश्रुत और वाग्भट में नहीं है। साथ में तो सुश्रुत में ये तक कहा गया है कि जब भी हम कहीं पर पानी भर के रखते हैं तो रात में काल के प्रभाव से वो पानी त्रिदोष प्रकोपक हो जाता है। अगर फिर भी आपको तांबे में रखा हुआ पानी पीना अच्छा लगता है तो आप पी सकते हैं, लेकिन सिर्फ ये मानकर कि ये चीज़ आयुर्वेद में कही गई है ऐसा मत करिए, क्योंकि आयुर्वेद में कहीं पर भी ऐसा नहीं कहा गया है। लेकिन अगर आप फिर भी तांबे के औषधीय गुणों का लाभ उठाना चाहते हैं तो उसका भी तरीका है मेरे पास। एक लीटर पानी लेकर उसको अच्छे तरीके से उबालना है और उसके बाद उसको पूरी तरह से ठंडा करके तांबे के बर्तन में भरकर रखना है। इस पानी को आप सुबह से लेकर शाम तक में पूरा ख़त्म कर सकते हैं। तांबा क्योंकि उष्ण गुण का होता है इसलिए ये कफ दोष को बैलेंस करता है। जिन भी लोगों का वज़न ज़्यादा है, टाइप टू डायबिटीज़ की शिकायत है या फिर जिन बच्चों के पेट में कीड़े हैं, उन लोगों के लिए ये पानी बहुत ज़्यादा लाभदायक है। लेकिन अगर आपको हड्डियों से संबंधित तकलीफ़ है, मतलब हड्डियों में या तो दर्द होता है या ऐसा लगता है कि हड्डियाँ कमज़ोर हैं, गाउट, यूरिक एसिड की शिकायत है, ऐसी स्किन डिजीज़ेज़ हैं जिसमें रेडनेस और जलन ज़्यादा होती है, या फिर जिन महिलाओं को मेंस्ट्रुअल पीरियड्स बहुत ज़्यादा दिन तक आते हैं या बहुत ज़्यादा अमाउंट में आते हैं, उन लोगों के लिए ये पानी पीना सही नहीं है, क्योंकि तांबा वात और पित्त दोष को प्रकुपित करता है। एक गलती जो हम सुबह उठते ही सालों से वेट लॉस के नाम पर करते आ रहे हैं वो है गर्म पानी नींबू के साथ शहद का सेवन करना। देखिए, सभी आचार्यों ने शहद की बहुत प्रशंसा की है। शहद को प्रमेह रोग मतलब डायबिटीज़ में, आँखों के रोगों में, डायरिया, एस्थमा, इन सब बीमारियों के लिए बहुत अच्छा बताया गया है। यहाँ तक कि शहद को योगवाही भी कहा जाता है। मतलब अगर आप शहद के साथ किसी भी औषधि का सेवन करते हैं तो शहद उस औषधि के गुणों को अपना कर उन गुणों को और ज़्यादा बढ़ा देता है।
लेकिन सभी आचार्यों ने इस बात को माना है कि शहद को गर्म करना उसे विष यानी कि टॉक्सिन में बदल देता है। इसे Ayurveda में विरुद्ध आहार की कैटेगरी में शामिल किया गया है। मतलब वो फूड्स या फूड कॉम्बिनेशंस जो हमारे सातों धातुओं को और तीनों दोषों को दूषित करते हैं। यहाँ तक कि मॉडर्न साइंस में भी हुई एक कुछ साल पहले की स्टडी है जिसमें ऐसा पाया गया है कि जब भी हम शहद को गर्म करते हैं तो एक एच एम एफ नाम का केमिकल फॉर्म होता है जो नॉर्मली शहद के अंदर नहीं पाया जाता। कुछ स्टडीज़ ने तो एच एम एफ को कैंसर तक से लिंक किया है, इसलिए गर्म पानी नींबू के साथ शहद का सेवन बिल्कुल भी नहीं करें। Ayurveda में शहद को ऐसे आहार में शामिल किया गया है जिसका हमें रोज़ सेवन करना चाहिए। लेकिन कैसे सेवन करना चाहिए? तो एक ग्लास नॉर्मल पानी में एक चम्मच शहद को घोलकर आप उसको पी सकते हैं। ये लेखन कर्म करता है और इसलिए ओवर द टाइम ये जो मेद धातु मतलब एक्सेस फैट है बॉडी में, उसको हटाकर वेट लॉस में भी बहुत हेल्प करेगा। पिछले कुछ सालों में मैंने ऐसा देखा है कि apple cider vinegar का यूज़ भारतीय घरों में बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। लोग सुबह उठते ही गर्म पानी नींबू के साथ एक चम्मच apple cider vinegar पी लेते हैं और इसे वेट लॉस या फिर हार्ट के लिए टॉनिक के रूप में इस्तेमाल करते हैं। ऐसा करना गलत क्यों है, इसके लिए हम थोड़ा सा apple cider vinegar की हिस्ट्री की तरफ देखते हैं। तो apple cider vinegar बहुत सालों पहले एंशिएंट चाइना और एंशिएंट ग्रीस में यूज़ किया जाता था, लेकिन रेगुलर बेसिस पे नहीं, कफ और कोल्ड की रेमेडी के रूप में यूज़ किया जाता था। फिर कुछ सालों के बाद इसे स्विट्ज़रलैंड और यूएसए में यूज़ किया जाने लगा। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि जो भी कंट्रीज़ में ये यूज़ किया जाता था वो कंट्रीज़ भारत के मुकाबले में बहुत ज़्यादा ठंडी हैं। इसलिए पहली चीज़ तो ये कि भारत का तापमान apple cider vinegar को यूज़ करने के लिए सही नहीं है, क्योंकि apple cider vinegar by nature उष्ण या फिर हॉट पोटेंसी का होता है। दूसरी चीज़ ये कि apple cider vinegar या जितने भी तरह के सिरके होते हैं, इसको Ayurveda में शुक्त कल्पना के अंदर शामिल किया गया है। मतलब वो फूड या फूड, फूड्स जो कि हम संधान कल्पना मतलब फर्मेंट करके बनाते हैं। ये जो संधान, ये जो कल्पनाएं होती हैं ये वात दोष को कम करती हैं, कफ दोष को थोड़ी मात्रा में बढ़ाती हैं, लेकिन पित्त दोष को बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ाती हैं और साथ में ये हमारे रक्त धातु को भी दूषित करती हैं। तो अगर आपको एसिडिटी की शिकायत है, जो ज़्यादातर लोगों को सुबह उठ के ही तकलीफ़ देता है, तो apple cider vinegar का यूज़ उसको और ज़्यादा बढ़ा देगा। साथ में अगर आपको मुंह में छालों की शिकायत है या फिर पेट में अल्सर की शिकायत है तो भी apple cider vinegar का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करें।
फिर अगर आपको हाथ पैरों में जलन, आँखों में जलन या फिर यूरिन या स्टूल्स में जलन होती है, इसका यही मतलब है कि हमारा रक्त धातु कहीं ना कहीं दूषित है। apple cider vinegar का प्रयोग रक्त धातु को और ज़्यादा दूषित करेगा और आगे चल के ये बीमारी रक्त पित्त में बदल सकती है। मतलब आपको आगे चल के यूरिन से, स्टूल से, नाक से खून आने की शिकायत हो सकती है, इसलिए बिल्कुल भी इसका यूज़ नहीं करें। फिर apple cider vinegar जो होता है वो बाई नेचर बहुत ज़्यादा तीक्ष्ण या फिर शार्प होता है, इसलिए ओवर द टाइम ये क्या करेगा, हमारी हड्डियों को घिसकर हमारी हड्डियों को भी बहुत ज़्यादा कमज़ोर बना देगा। अगर आप पूरी तरीके से हेल्दी हैं तो आप फिर भी कभी-कभी apple cider vinegar का यूज़ कर सकते हैं, पर अगर आपको सिरके का यूज़ ही करना है तो हमारे भारतीय घरों में जो पारंपरिक रूप से जामुन का सिरका या फिर अंगूर का सिरका यूज़ होता था उसका इस्तेमाल करें विदेश से आए हुए apple cider vinegar की जगह। लेकिन उसमें भी ये चीज़ का ध्यान रखना है कि हमेशा क्वांटिटी पे फोकस करें और इसका लगातार इस्तेमाल मत करें। देखिए दोस्तों, इस चैनल के माध्यम से मेरा ये मोटिव है कि Ayurveda सच में क्या कहता है, आज के परिवेश में आपके लिए कौन सी उपयोगी जानकारी है और शास्त्रों में क्या लिखा है वो मैं आप तक पहुंचाऊं। आगे भी मेरी यही कोशिश जारी रहेगी। तो मिलती हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आगे आप किन टॉपिक्स पे वीडियो देखना चाहते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। धन्यवाद।